नमस्कार जी। हिंदू धर्म की मान्यताओं में ग्रहण की घटनाओं को अशुभ माना गया है। चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के दौरान किसी भी प्रकार के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। 8 नवंबर 2022 कार्तिक मास की पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान गायत्री मंत्र का जाप शुभ माना गया है। चंद्र ग्रहण पूर्णिमा को लगता है। पूर्णिमा के दिन जप और तप का विशेष महत्व होता है। ग्रहण शुरू होने से पहले खाने की वस्तुओं और पीने के पानी में तुलसी का पत्ता डाल दिया जाता है। मान्यता है कि ऐसा करने से ग्रहण की नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव खाने वाली चीजों पर नहीं पड़ता है। ग्रहण समाप्त होने के बाद पानी में गंगा जल डालकर स्नान करना चाहिए। स्नान के बाद दान करने का विधान है। धार्मिक मान्यता अनुसार ग्रहण के दौरान मुंह में तुलसी का पत्ता डालकर हनुमान चालीसा का पाठ करना भी शुभ है। वहीं ग्रहण के दौरान क्या कार्य न करने चाहिए? ग्रहण अवधि के दौरान न तो खाना खाएं और न ही खाना पकाएं, क्योंकि ग्रहण के समय नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को घर से बाहर निकलने के लिए मना किया जाता है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिला को नुकीली या धारदार चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ग्रहण के समय स्वस्थ व्यक्ति को सोना अशुभ माना गया है। ऐसा माना जाता है कि ग्रहण के दौरान न तो पूजा करनी चाहिए और न ही अपने घर के मंदिर के पट खुले रखने चाहिए। तो आप भी ग्रहण के दौरान इन कार्यों को करने से बचें।